समाजवादी पार्टी और बहुजन समाजपार्टी के गड़बंदन पर जहां विरोधी दल मुखर हो रहे हैं और लगातार तंज कस रहे हैं तो वहीं दूसरी तरफ सपा को अपने ही नेताओं की बगावत का सामना करना पर रहा है अब इसी सिलसले में उत्तरप्रदेश के जिले फिरोधाबाद के सिरसागन से सपा विधायक हरियोम यादो ने गड़बंदन के खिलाफ हला बोला है और साथी समाजवादी पार्टी के राश्ट्रिय महासचीव राम गोपाल यादो के खिलाफ भी जम कर भढ़के हैं सपा संद्रक्षक मुलायम सिंग यादो के समधी हरियोम यादो ने साफ कहा है कि गड़बंदन फिरोधाबाद में तो काम नहीं कर पाएगा और साथी उनका ये भी कहना है कि जब तक अखिलेश यादो मायावती के सामने घुटने तेकते रहेंगे तब तक ये साथ चलता रहेगा इसके अलावा उन्होंने राम गुपाल यादो पर खुट के खिलाफ साजिश करने का आरोप लगाया साथ ही ये भी कहा कि उनकी बेटे आक्षी यादो ने सांसद रहते हुए भी कोई काम नहीं किया है इसके अलावा सपा के खिलाफ आगामी 22 जन्वरी को लुखाबाद में वो एक कारिक्रम भी आयूजित कराने जा रही हैं जिसका नाम है पोल खुलो खर अब देखना होगा कि हर योम यादो के बगावती तेवर का क्या हल निकालते हैं अखिलेश यादो SPN 9 Newsroom की रिपोर्ट